Hi, welcome back to our channel. आज हम आपको फिल्म Forrest Gump movie का रिकैप वीडियो दिखाने जा रहे हैं। इस फिल्म में बस स्टॉप पर बैठे एक आदमी को दिखाया गया है, जिसके पास ही एक महिला भी बैठी हुई है। उस व्यक्ति का नाम Forrest Gump है, जो अब चॉकलेट खाने लगता है। वो उस महिला को भी चॉकलेट ऑफर करता है, लेकिन वो जवाब नहीं देती है। Forrest Gump कहता है कि मैं डेढ़ लाख चॉकलेट ऐसे खा सकता हूँ। फिर Forrest Gump ने देखा कि उस औरत ने सफ़ेद जूते पहने हैं। Forrest Gump को ये जूते पसंद हैं। वो कहता है कि आपके जूते बहुत अच्छे हैं। उसके बाद Forrest Gump बताता है कि उसने अपनी लाइफ में कई जूते पहने हैं। इसके बाद वो अपनी लाइफ के फर्स्ट जूते के बारे में याद करता है और कहानी फ्लैशबैक में चली जाती है। यहाँ Forrest Gump एक बच्चा है। वो एक डॉक्टर के क्लिनिक में है जहाँ उसे स्पेशल जूते पहनाए जाते हैं, जिसमें फिक्स्ड स्टील रॉड्स हैं। डॉक्टर बताता है कि उसकी रीढ़ में टेढ़ापन है, जबकि उसके पैर मजबूत हैं, इसलिए टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। और जैसे ही डॉक्टर कहता है कि मैं सब कुछ बेहतर कर दूंगा, गंप नीचे गिर जाता है। गंप की माँ उसे बाहर ले जाती है। वो उसे सलाह देती है कि वो कभी किसी को यह कहने की अनुमति न दे कि वो उससे बेहतर है। गॉड उसके जैसे सभी बच्चों के पैर सेम बनाता है, लेकिन वो यूनिक हैं। Forrest Gump का नाम Forrest Gump इसलिए रखा गया क्योंकि उसके दूर के रिश्तेदार का नाम भी यही है और उन्हीं से इंस्पायर्ड होकर उसका यह नाम रखा गया है। फॉरेस्ट की माँ उसके लिए बेस्ट एजुकेशन चाहती है, इसलिए वो उसे एक स्टैंडर्ड स्कूल में ले जाती है, लेकिन प्रिंसिपल का कहना है कि उसे वहाँ भर्ती नहीं किया जा सकता उसके लो I Q level के कारण। लेकिन फॉरेस्ट की माँ जिद्दी है और कहती है कि उसका बेटा एक नॉर्मल स्कूल में ही पढ़ाई करेगा। प्रिंसिपल कहता है आपका बच्चा नॉर्मल बच्चों की बराबरी नहीं कर सकता, आप इसे किसी ऐसे स्कूल में पढ़ाइए जहां उसके जैसे ही बच्चे पढ़ते हो। लेकिन उसकी माँ ने प्रिंसिपल को अपनी तरह से मना लिया था। अब Forrest Gump को एक स्टैंडर्डाइज्ड स्कूल में प्रवेश मिल गया है, लेकिन पहले ही दिन कोई भी उसे बस में सीट नहीं देता है। एक छोटी लड़की होती है जो उससे पूछती है कि क्या तुम यहाँ बैठना पसंद करोगे, और वो उसके लिए एक सीट छोड़ती है। इस लड़की का नाम जेनी है और तब से ही गंप और जेनी अच्छे दोस्त बन जाते हैं। घर में फॉरेस्ट और उसकी माँ ही होते हैं क्योंकि वो एक अनाथ है और उसकी माँ उनके घर को गेस्ट हाउस के रूप में चलाती है। इसे वो इनकम का एक सोर्स बनाते हैं, इसलिए इनके घर में लोगों का आना जाना लगा रहता है। एक दिन उनके घर एक सिंगर आता है। जब वो गाना गाकर गिटार बजा रहा होता है तो Forrest Gump अजीब तरह से नाचने लगता है। उसके चलने का अंदाज भी बड़ा अजीब है। कुछ दिन बाद जब वो बाजार से गुजर रहे होते हैं, उन्होंने टीवी पर उसी गायक को देखा जो गेस्ट के रूप में उनके घर आया था और वो परफॉर्मेंस दे रहा होता है। वो वही डांसिंग स्टेप्स करता है जो उसके सामने फॉरेस्ट ने किए थे। आसपास के लोग एक्साइटेड दिखाई देते हैं और उसे पसंद भी कर रहे हैं। फॉरेस्ट उस महिला को अपनी कहानी बता रहा था। आगे यह दिखाया गया है कि जेनी और फॉरेस्ट बहुत अच्छे दोस्त हैं। वे मिलते हैं, खेलते हैं, घूमते हैं और हमेशा साथ रहते हैं। एक दिन वे कहीं जा रहे हैं और तभी तीन शरारती बच्चे उनके पीछे आते हैं जो फॉरेस्ट पर हमला करते हैं। वो फॉरेस्ट के सिर पर पत्थर मारते हैं और सिर पर पत्थर लगने से वो नीचे गिर जाता है।
वे बच्चे गंप को कहते हैं कि तुम मूर्ख हो, बेवकूफ़ हो। अब वो और पत्थर मारते हैं और जेनी उसे वहां से भागने के लिए कहती है। फॉरेस्ट भागता है और बच्चे अपनी साइकिल पर उसका पीछा करना शुरू करते हैं। जेनी के कहने से फॉरेस्ट और तेज़ी से दौड़ता है। तेज़ दौड़ने से उसकी गति धीरे धीरे बढ़ती है और उसके फिट किए गए पैर के ब्रेसेस टूटने लगते हैं। वो अपनी गति बढ़ाता है। वो इतना तेज़ दौड़ता है यहाँ तक कि साइकिल पर पीछा करने वाले लड़के भी उसका पीछा नहीं कर पाते। गंप उस दिन पहली बार दौड़ने की अपनी क्षमता को पहचानता है, क्योंकि लाइफ में पहली बार वो इस तरह से दौड़ा है। इसके साथ यह भी दिखाया गया है कि जेनी फॉरेस्ट के घर के पास रहती है। वो उसके घर आती है और चुपके से कहती है उसके घर में एक कुत्ता है जिससे उसे डर लगता है। गंप का कहना है कि वो एक मीन कुत्ता है। जेनी और फॉरेस्ट समय के साथ बड़े होते जाते हैं और उसी सीन में उन्हें देखा जाता है जब उन तीन शैतान बच्चों ने उन्हें बुली किया था। आज वो बच्चे भी बड़े हो गए हैं, लेकिन वे फिर भी फॉरेस्ट पर पत्थर फेंकते हैं। फर्क सिर्फ इतना है कि उन्हें अब एक जीप में सवार देखा जाता है, साइकिल पर नहीं। और जेनी दोबारा उसे कहती है, रन फॉरेस्ट रन। दौड़ते समय फॉरेस्ट गंप फुटबॉल मैच के मैदान से गुजरता है। वहां एक स्ट्राइकर दौड़ रहा है और अपनी बॉल पकड़ रहा है। फॉरेस्ट उस स्ट्राइकर को भी भागते हुए पीछे छोड़ देता है। वो वहां से चला जाता है। वहां प्रेजेंट फुटबॉल कोचेस पूछते हैं कि वो कौन है। फिर कोई उसका नाम बताता है, साथ में ये भी कि उसका I Q level बहुत लो है, लेकिन उसकी रफ्तार को देखते हुए उसे काम पर रखा जाता है। अब एक फुटबॉल खिलाड़ी के रूप में फॉरेस्ट को भी कॉलेज जाने की अपॉर्चुनिटी मिलती है। फॉरेस्ट गंप खेलते समय फुटबॉल मैचेस के नियमों से अनजान है, लेकिन वो केवल यह जानता है कि उसे एक बॉल को लेकर दौड़ना है। वो दौड़ना शुरू कर देता है जैसे ही कोई उसे बॉल देता है, और वो तब तक नहीं रुकता जब तक कि कोई उसे पकड़ न ले। वो बहुत तेज़ है और हर मैच जीतता जा रहा है, जिसके साथ ही उसकी रेप्यूटेशन समय बीतने के साथ एक्सट्रीम लेवल पर पहुंच जाती है। इसलिए उसे ऑल अमेरिकन टीम में रखा जाता है और पाँच साल तक वो मैच खेलना जारी रखता है। उसे डिग्री मिलती है। कॉलेज में पाँच साल खेलने के बाद वो बताता है कि मैंने फुटबॉल खेला, जिसके परिणामस्वरूप मुझे डिग्री मिली। जब उनके कॉलेज में कॉन्वोकेशन डे था तो एक सेना अधिकारी भी उनके कॉलेज का दौरा करता है और उससे पूछता है कि क्या उसने अपने करियर के बारे में कुछ सोचा है, और अगले ही पल उसे सेना में भर्ती दिखाया जाता है। सेना के अधिकारियों से भरी बस फॉरेस्ट को लेने के लिए पहुंचती है। वे सभी कहीं जा रहे हैं। ट्रेनिंग बस में घुसते ही फॉरेस्ट ड्राइवर को बताता है, मैं फॉरेस्ट गंप हूँ, जिस पर ड्राइवर कहता है यहाँ कुछ भी मायने नहीं रखता कि तुम कौन हो, जाओ और पिछली सीट पर बैठो। वो पीछे की ओर जाता है लेकिन कोई उसे सीट देने को तैयार नहीं होता। तो उसे अपने बचपन की याद आती है कि कैसे उसे बचपन में भी बस में सीट नहीं दी गई थी। स्कूल जाने के लिए केवल जेनी ने ही उसे एक सीट की पेशकश की थी। तभी उसे एक मोटे होठों वाला ऑकवर्ड और बल्कि लड़का कहता है कि वो वहाँ बैठ सकता है। फॉरेस्ट गंप वहाँ बैठता है। लड़का कहता है कि मेरा नाम बेंजामिन है लेकिन लोग मुझे सभी बाबा कहते हैं। फॉरेस्ट कहता है कि मेरा नाम फॉरेस्ट गंप है और लोग मुझे उसी नाम से बुलाते हैं। बबर उसे बताता है वो झींगे का काम शुरू करना चाहता था लेकिन उसे सेना में भर्ती कर दिया गया, और यह भी बताता है कि उसकी माँ सबसे स्वादिष्ट झींगे बनाती है।
वास्तव में बबर हमेशा झींगे के बारे में बात करता है क्योंकि यह उसके जीवन की सबसे कीमती चीज़ है। Forrest Gump जेनी को बताता है कि उसे वियतनाम भेजा जा रहा है। जेनी उससे कहती है, वादा करो कि जैसे ही तुम कोई खतरा महसूस करोगे तो तुम वहां से भाग जाओगे, तुम लेजेंड बनने की कोशिश नहीं करोगे। वो कहता है, ठीक है, मैं ऐसा ही करूंगा और मैं तुम्हें रोज़ एक लेटर लिखूंगा। फिर जेनी वहां से चली जाती है। बबर और फॉरेस्ट अपनी डेस्टिनेशन पर पहुंच गए हैं। वियतनाम समुद्र को देखते हुए बबर कहता है कि मैं शर्त लगाता हूं कि इसमें बहुत से झींगे होंगे, हम यहाँ एक दिन आएंगे और उन्हें पकड़ेंगे। बबर के पास झींगे के अलावा कहने के लिए कुछ नहीं है। वो फॉरेस्ट को कहता है कि उसके पास एक प्लान है कि यहाँ से लौटने के बाद वो दोनों एक नाव खरीदेंगे और बहुत सारे झींगे पकड़ेंगे। हम पचास पचास की पार्टनरशिप करेंगे। हमारे लिए किसी घर की आवश्यकता नहीं होगी क्योंकि हम नाव पर सो सकते हैं और हमारे पकड़े गए झींगे हमारा भोजन हो सकते हैं। फॉरेस्ट कहता है यह एक अच्छा आइडिया है। अब वे वियतनाम में कई महीने बिताते हैं। फॉरेस्ट डेली बेसिस पर जेनी को लेटर्स लिखता है। एक दिन जब वे जंगल से जा रहे होते हैं, उन पर हमला किया जाता है और वे भागने लगते हैं। दुश्मनों की बड़ी संख्या है और उनके बचने की पॉसिबिलिटी कम है। फॉरेस्ट जेनी का कहा हुआ याद करता है कि तुम अगर किसी भी खतरनाक स्थिति में हुए तो वहां से भाग जाओगे, तुम लेजेंड बनने की कोशिश नहीं करोगे। फॉरेस्ट वहां से दौड़ निकलता है। क्योंकि उसकी रफ्तार तेज़ है इसलिए वो बिना रुके दौड़ता है। एक पॉइंट तक पहुंचने पर उसकी नज़र पीछे जाती है और उसे कोई भी नहीं दिखाई देता है। यहाँ आके वो बबा के बारे में सोचकर फिर वापस लौटता है। लौटने के बाद भी उसे उन्हें बाबा नहीं मिलता है, लेकिन साथ का एक जख्मी सैनिक मिलता है। वो उसे उठाकर नदी के पास ले आता है और फिर बाबा को ढूंढने के लिए वापस निकलता है। इसके बाद वो कई सारे सैनिकों को बचाकर लाता है, लेकिन बाबा फिर भी उसे नहीं मिलता। वो हार नहीं मानता और फिर वापस जाता है। इस बार उसे उनका ऑफिसर दिखता है जिसका नाम लेफ्टिनेंट डान है। वो वहां से नहीं जाना चाहता है और दुश्मनों का सामना करना चाहता है। फॉरेस्ट उसे वहां से उठाकर ले आता है और उनकी जान बचाता है। वो फिर बाबा को ढूंढने जाने के लिए कहता है, लेकिन लेफ्टिनेंट डान उसे जाने से मना करता है। कहता है वहां बम रखा हुआ है, लेकिन फॉरेस्ट जाता है और इस बार उसे बाबा मिल जाता है, लेकिन उसे गोली लगी होती है और बाबा मर जाता है। इस पूरे सफर में Forrest Gump के शरीर पर भी गोली लगी थी। यह दिखाया गया है कि सेना के सभी अधिकारी अस्पताल में भर्ती हैं, सभी घायल हैं। फॉरेस्ट के पास एक सैन्य अधिकारी आता है और उसे बताता है कि तुम्हें मेडल ऑफ ऑनर से सम्मानित किया जाएगा क्योंकि उसने बड़ी संख्या में लोगों को बचाया था। अब उसे राष्ट्रपति से एक मेडल प्राप्त करना है। इस दौरान जेनी कुछ दूरी पर उसे दिखाई देती है और फॉरेस्ट फॉरेस्ट कहकर उसे बुलाती है। जेनी को देखकर फॉरेस्ट बहुत खुश होता है, उसकी ओर दौड़ता है, मेडल लेता है और मंच से नीचे उतरकर उसे गले से लगाता है। फिर उनके बीच एक लंबी बातचीत होती है। जेनी उसे अपनी पूरी यात्रा के बारे में बताती है, फॉरेस्ट भी उसे वियतनाम के बारे में बताता है। फिर जेनी उसे अपने एक दोस्त से मिलवाने के लिए ले जाती है जो जेनी का एक खास दोस्त है। उसी समय वो फॉरेस्ट को गले लगाते हुए अपने दोस्त के साथ दूर चली जाती है। एक दूसरे से अलग होने से पहले वो अपना मेडल ऑफ ऑनर जेनी को देता है।
बाद में फॉरेस्ट का ट्रांसफ़र हो जाता है और वो देश भर में यात्रा करता है, पिंग पोंग खेलता है और वुंडेड वेटरन्स का एंटरटेनमेंट करता है। वो पिंग पोंग में इतना अच्छा हो जाता है कि सेना ने उसे अमेरिका की पिंग पोंग टीम के साथ चाइना भेजने का फैसला किया। अपने एक्सेलेंट पिंग पोंग एक्स्ट्रावेगेंस के बाद अनुमान लगाइए कि वो किससे मिलता है, लेफ्टिनेंट डैन से, जो अब एक फ्यूरियस ड्रंकर्ड है, लेकिन एक बात सेम रहती है कि वो अभी भी फॉरेस्ट से नफरत करता है। दोनों एक बार में जाते हैं जहां फॉरेस्ट उसे झींगे के बिजनेस को करने की इच्छा के बारे में बताता है। लेफ्टिनेंट डैन का कहना है कि अगर फॉरेस्ट को कभी झींगा मछली मिलती है तो वो उसका पहला बड़ी बनेगा। खैर, बाद में वे लेफ्टिनेंट डैन के अपार्टमेंट के लिए रवाना होते हैं, जहां फॉरेस्ट को एक लेटर मिलता है जिसमें कहा गया है कि सेना में उनकी सर्विस पूरी हो गई है। वो झींगा बिजनेस पर ध्यान फोकस करने के लिए इसे संकेत के रूप में लेने का फैसला करता है और केवल एक व्यक्ति ही उसकी अब मदद कर सकता है, क्योंकि बाबा तो अब इस दुनिया में नहीं रहा। वो बाबा की माँ के पास जाता है जो उसका गर्मजोशी से स्वागत नहीं करती है। उससे कुछ सलाह लेने के बाद वो अपनी श्रिम्प बोट खरीदता है, जिसका नाम ऑफ कोर्स वो जेनी रखता है। एक दिन जब फॉरेस्ट किनारे पर लेफ्टिनेंट डैन को नोटिस करता है तो उसे लगता है कि अब वो उससे नफरत नहीं करता है। दोनों एक साथ श्रिम्पिंग बिजनेस जारी रखते हैं, लेकिन बहुत अधिक झींगे इकट्ठा नहीं कर पाते हैं जब तक कि एक विनाशकारी तूफान उस समुद्र को हिट नहीं होता और एक बोट को छोड़कर कई झींगा नौकाओं को नष्ट कर देता है। वो कौन सी एक बोट थी? एक वाइल्ड गैस कीजिए। हाँ, यह जेनी की ही बोट थी। सभी के बिजनेस से बाहर होने के बाद फॉरेस्ट और लेफ्टिनेंट के लिए झींगा पकड़ना आसान हो जाता है। वे सभी प्रकार की डिशेस बनाने के लिए श्रिम्प्स के ढेर इकट्ठा करने लगते हैं, जिसके बारे में बबा बात करता था। फिर हम बस स्टॉप पर लौटते हैं जहां इस बार एक आदमी और एक बूढ़ी औरत वहां बैठे हैं और उसे सुन रहे हैं। फिर वो बताता है कि उसकी कंपनी अब एक वेल एस्टैब्लिश्ड नाम है जो बबा गम के नाम से जानी जाती है। स्ट्रेंजर्स में से एक हंसता है क्योंकि यह विश्वास करना थोड़ा उसके लिए मुश्किल है, जिससे वहां पर बस वो बुजुर्ग महिला बैठी रहती है। वो कहानी सुनाने से पहले उसे अपने झींगे के दिनों की याद दिलाता है। फॉरेस्ट उस समय को याद करता है जब उसे एक बुरी खबर मिली कि उसकी माँ कैंसर से मर रही है। वो घर वापस भागता है और अपनी माँ से आखिरी बार बात करता है। उदास होकर वो वापस झींगा बिजनेस में लौटने से इनकार कर देता है। वो सब लेफ्टिनेंट डैन पर छोड़ देता है, जो एप्पल के स्टॉक्स में पैसा इन्वेस्ट करता है, जो हमारा हीरो सोचता है कि किसी प्रकार की फ्रूट कंपनी है जिसे एक बेवकूफ़ लड़के द्वारा चलाया जा रहा है। जैसा कि एक्सपेक्टेड था, फॉरेस्ट अपने बिजनेस से कुछ पैसे कमाने का मैनेज करता है और उसके दयालु स्वभाव को देखते हुए पता चलता है कि वो बबर की माँ को बबर गम कंपनी के शेयर्स देता है। हालांकि इतना सारा पैसा होने के बावजूद वो अभी भी जेनी को याद करता है और देखता है कि वो उसके लॉन में खड़ी है, जैसे कि उसने उसे बुलाया हो, और यह जोड़ी फिर से एक साथ समय बिताना शुरू कर देती है जैसे कि वे बचपन में करते थे।
इस बार ऐसा लग रहा था कि जेनी कहीं नहीं जाने वाली थी। फॉरेस्ट ने लगातार उसे अपनी दुल्हन बनने के लिए कहा, लेकिन जेनी ने इससे मना कर दिया। लेकिन लाइफ गोज ऑन। उसी रात जेनी उसके कमरे में जाती है और फॉरेस्ट को किस करती है। अगली सुबह वो अलविदा कहे बिना चली जाती है। एक बार फिर बेचारे फॉरेस्ट का दिल टूट जाता है। वो दौड़ने का फैसला करता है और दौड़ता रहता है। यह आपकी नॉर्मल वॉक जैसी दौड़ नहीं है, नहीं नहीं, यह तो पूरे अमेरिका में रुके बिना दौड़ते रहने की कहानी है। खैर, वो रुकता है जब उसे सोना, खाना और टॉयलेट जाना होता है। लोग जल्द ही उसे नोटिस करना शुरू कर देते हैं, क्योंकि उसके आसपास के रिपोर्टर और हर कोई जानना चाहता है कि वो क्यों भाग रहा है। क्या यह वर्ल्ड पीस के लिए है या ह्यूमन राइट्स के लिए, या क्या वो किसी चीज़ का विरोध कर रहा है? क्योंकि उसका मकसद एक रहस्य बना हुआ है। आपके कुछ जानने से पहले ही कुछ फॉलोअर्स ने उससे जुड़ने का फैसला किया। फॉलोअर्स और कुछ बहुत इन्फ्लुएंशियल ब्रांड्स की भीड़। लेकिन एक दिन बिना किसी रीज़न, एक्सप्लेनेशन या स्पीच के फॉरेस्ट रुक जाता है। वो अपने कंफ्यूज्ड फॉलोअर्स को पीछे छोड़कर वापस चला जाता है। फॉरेस्ट अलबामा में अपने घर लौटता है और एक सिंपल लाइफ जी रहा है, जब तक कि उसे एक दिन जेनी का लेटर नहीं मिलता, जिसमें वो उसे सवाना में मिलने बुलाती है। यह ठीक वही जगह है जहां वो बस स्टॉप पर अपने लाइफ लॉन्ग प्यार से मिलने जाने के लिए अपनी सवारी का वेट कर रहा है। हालांकि वो जिस महिला से बात कर रहा है वो उसे बताती है कि पता कुछ ही दूर है, वो निश्चित रूप से चलकर वहां पहुंच सकता है। और अंत में हमारा हीरो जेनी से उसके अपार्टमेंट में फाइनली मिलता है और उसे अपनी लाइफ का सबसे बड़ा सरप्राइज मिलता है, जो उसका चार साल का बेटा है, जिसका नाम जेनी ने फॉरेस्ट जूनियर रखा है। जेनी उसे यह भी बताती है कि वो बीमार है। इतना ही नहीं, बल्कि यह भी कि वो अब कुछ ही दिनों की मेहमान है। और इस बार जेनी उससे शादी करने के लिए कहती है। बेशक वो बिना किसी सेकंड थॉट्स के सहमत हो जाता है। फॉलोइंग सीन में दोनों अपनी शादी के दिन अलबामा में फॉरेस्ट के हाउस के सामने हैं, जहां एक बार फिर हम लेफ्टिनेंट डैन से मिलते हैं, जिनके पास प्रोस्थेटिक पैर और एक गर्लफ्रेंड है। फॉरेस्ट और जेनी आखिरकार शादी कर लेते हैं और खुशी से रहते हैं, जब तक जेनी बीमार नहीं हो जाती और मर जाती है। फॉरेस्ट तबाह हो जाता है, लेकिन जानता है कि वो अकेला नहीं है और उसके पास जीने की अभी भी एक वजह है, उसका और जेनी का बेटा फॉरेस्ट जूनियर। वो जेनी की कब्र उसी पेड़ के नीचे बनाता है जहां वो खेला करते थे बचपन में। फिल्म फॉरेस्ट के साथ समाप्त होती है, जो अपने बेटे को स्कूल बस तक छोड़ने जाता है और उसके जाने के बाद वही चेयर पर बैठकर उसके वापस आने का इंतजार करता है। The end. तो कैसी लगी आपको आज की रिकैप वीडियो? हमें कमेंट बॉक्स में इसके बारे में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना न भूलें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें।